अब मैं आपको यहाँ पे ये बताता हूँ कि आप बार चार्ट्स को जिसमें आपने स्टैक की हुई हैं चीज़ें, जैसे हमने Pie chart बनाया था, अगर वो आप कोऑर्डिनेट पोलर को वहाँ पे ऐड करेंगे then you can create pie charts of the whole data. कैसे? सिंपल है, ये वाला Pie charts का हमारा स्क्रिप्ट है, हमने ये वाली एक लाइन उठानी है कोऑर्डिनेट पोलर की, इसको मैं बंद करता हूँ। ये हमारा प्लॉट था स्टैक barchart, इसके आगे प्लस लगा के वो लाइन ऐड कर दें, क्वाड पोलर वाई एक्सिस के बेस पे उसको ऐसे जोड़ दो दोनों सिरे, ठीक है, वाई एक्सिस की बेस पे घुमा के। स्टार्ट ज़ीरो से करो एंड then show मी। मैं इसको रन करता हूँ, you will see on the right side इस तरीके से हमारे पास एक प्लॉट बन जाएगा which is showing us condition based on the color, and then we have different species like this, and this is showing us कि किस तरीके से ईच स्पीशी जो है वो काम कर रही है। अगर आप गौर करें ये बनाना के इक्वल है ये वाला Pie chart, पोइसी के इक्वल है ये वाला Pie chart, सॉर्गो के इक्वल है ये वाला Pie chart, एंड ट्रीटिकम के इक्वल है ये वाला pie chart. So you need to find the axis, लेकिन ये बहुत कम बनाया जाता है इन इन स्ट्रेटजीज, ख़ासतौर पे जब आप प्लॉटिंग कर रहे होते हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ पे वाई एक्सिस की सेंस नहीं बन रही, because you need to show each polar plot. अब इसकी सेंस में बनाने के लिए अगर इसको मैं परसेंट वाले के आगे लगाऊंगा ना, then you will understand is clearly. हमारे पास ये वाला प्लॉट है, ये वाला परसेंट इन टोटल वाला, कंपोनेंट्स इन कंपोनेंट्स, मैं इसके अंदर ये वाला लगाता हूँ। Let's see, and here you have the complete pie chart, not the spiral one but the complete. तो आपके पास यहाँ पे है, पोसी है, सेकंड है, ट्रिटिकम है, ये चार किस्म के टाइप्स हैं, कलर्स भी आ रहे हैं और हर किसी का पार्ट्स फॉर होल आ रहा है, ठीक है। यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, ऐसे घुमा के हमने जोड़ दिया ज़ीरो से वन तक। This is how you can see the whole pie chart, right. और ये ब्यूटी है कोडिंग की कि आप कोडिंग के थ्रू बहुत कुछ कर सकते हैं। आप इनके कलर चेंज करें, आप इनके टाइप्स चेंज कर सकते हैं, and you can do a lot of other things. Then your plots will be much nicer.